जय अन्नपूर्णाय नमः। पोला पर्व भाद्र पक्ष की अमावस को मनाया जाता है और इसे गांव में एक त्यौहार की तरह मनाया जाता है। त्यौहार को सब अपने अपने तरीके से बनाते हैं। कहीं kheer पूड़ी, कहीं पूरन पोली, कहीं गुजिया, बहुत तरह के मीठी और नमकीन डिश बनाते हैं। इस त्यौहार को हम भी विशेष रूप से मनाते हैं क्योंकि हम भी खेती से जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने दूध को उबलने रख दिया है और पकोड़े की तैयारी कर रही हूँ। पूरी भाजी, जो जो आपसे अच्छी अच्छी डिशेज बनती जाए वो बनाते जाओ। तो देखिए मैं क्या क्या बना रही हूँ। पकोड़े में बेसिक मसाले, हरी मिर्ची की चटनी, नमक और पानी डालकर इसका एक घोल रेडी कर ले और इसे कुछ देर के लिए साइड में रख दें। अब करते हैं सब्जी की तैयारी। तो चोले को अच्छे से धो लिया, फिर इसको प्रेशर कुकर में डालकर एक से दो सीटी लगा लेते हैं। और दूसरी तरफ kheer भी हो गई है तो उसमें शक्कर डाल दी है और उसे एक दो उबाले और ले लेते हैं। अब सब्जी को फ्राई भी कर लेते हैं। अधिकतर चोले, कद्दू, लौकी, चने की दाल और भिंडी, इस तरह की सब्जियां इसमें विशेष प्रकार से बनाई जाती है। आज के दिन हमारे यहाँ पर प्याज और लहसुन को बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया जाता है। नमक डालकर इसको मैंने थोड़ा सा फ्राई कर लिया और ढक के रख दिया। दूसरी तरफ कढ़ी भी बना लेते हैं। किसानों के लिए बैल का बहुत महत्व होता है। बैल खेतों में किसानी के साथ जुताई बुआई में मदद करता है। एक तरह से किसान के दोस्त की तरह माना जाता है। किसान इनको देवतुल्य मानते हैं और इनकी पूजा करते हैं। आज भी इस पर्व को गांव में त्यौहार की तरह मनाते हैं। इसमें बहुत सी प्रतियोगिता रखते हैं। बैलों को सजाना, बैलगाड़ी को सजाना, छकड़ा रेस, इस तरह की कई प्रतियोगिताएं गांव में रखी जाती है और उसमें सब अपने अपने बैलों को बहुत अच्छे से सजाते हैं। और जो भी बैल बहुत हष्ट पुष्ट, बढ़िया, दौड़ने में अच्छा रहता है, उसे कुछ न कुछ इनाम दिया जाता है। अब यहाँ पर कढ़ी और सब्जी भी रेडी हो गई। अब फटाफट से आलू के पकोड़े बना लेते हैं और पूड़ी भी बना लेते हैं। और ये देखो, मिट्टी के बैल आज भी घर पे लाए जाते हैं, उनको भोग लगाया जाता है, तुलसी पत्ता डालकर पानी फिराया जाता है। और ये पर्व हमारी संस्कृति से जोड़ता है, हमारी मिट्टी से जोड़ता है। आज बारिश बहुत हो रही है तो बेल ज़्यादा नहीं दिख रहे हैं। आप सभी को पोला पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और कौन कौन इस पर्व को मनाता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। Bye bye.